चैनल पर हम लोग यहाँ बात करेंगे इम्पोर्टेंट टॉक्स और जो विशेष रहेगा उत्तर प्रदेश एग्ज़ाम से संबंधित। सारे के सारे एग्ज़ाम्स में आने वाले मैंने मैक्सिमम चीज़ें बता दी हैं और जो भी कुछ मतलब स्किप है रह गया है, जो भी रह गया है, वो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो हम लोग शुरुआत कर लेते हैं टाइम ना वेस्ट करते हुए। मैं जो पॉइंट की बात करूँगा वो मैं मिसलिनियस पॉइंट की बात करूँगा। मिसलिनियस कहते हैं विविध प्रकार के, ठीक है। मिसलिनियस प्रकार के क्वेश्चंस जो बिल्कुल हमारे क्वेश्चंस आने योग्य हैं उन पर ही मैं फोकस करूँगा, ठीक। विविध प्रकार के जो हैं प्रश्न हैं मिसलिनियस क्वेश्चंस, उन पर मैं फोकस करूँगा, ठीक है। मिसलिनियस क्वेश्चंस इन पर मैं फोकस करूँगा, मतलब मैक्सिमम चीज़ों को मैं यहाँ पर रखूँगा ताकि आपका क्वेश्चन खराब ना जाए, आराम से अपना अटेम्प्ट कर सकें गाइस, ठीक है। चलिए शुरुआत कर लेते हैं, टाइम ज़्यादा ना खर्च करते हुए, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन रहेगा विविध प्रश्न में नंबर वन है, जैसे कि रामसर साइट। हमने पूरा वीडियो बनाया है रामसर साइट पे, जिनको देखना है वो देख लीजिएगा। रामसर साइट भारत में, भारत में तो लगभग पिचहत्तर क्षेत्र है। अगर उत्तर प्रदेश में बात करें तो रामसर साइट हमने डिस्कस किया था, दस साइट है, ठीक है। रामसर साइट फटाफट फटाफट हम लोग करते जाएंगे। रामकर रामसर स्थल, ठीक है। समझना हो, मैं बाकी सारी वीडियो बना चुका हूँ, मैं अब भी कह रहा हूँ, ठीक है, देख लीजिएगा। रामसर साइट में स्पेशली मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दिया है और कौन सा क्वेश्चन आने योग्य है कौन सा नहीं है वो मैं यहाँ पर चर्चा कर रहा हूँ, ठीक है। और रामसर साइट में जो पहली साइट है मैं बता देता हूँ, वो ऊपरी गंगा है। फटाफट फटाफट हम लोग क्या कर सकते हैं, revision कर सकते हैं। ऊपरी गंगा नदी जो है वो कह सकते हैं नरौरा के बीच में है, ये देखा जाए नरौरा के बीच में है ये, मतलब बुलंदशहर में है। और ये रामसर साइट घोषित हुई थी 2005 में, 2005 में ये जो है घोषित की गई, डिक्लेयर की गई थी ऊपरी गंगा नदी, ठीक है। ये रामसर साइट में आया है। एक है नवाबगंज, नवाबगंज, ठीक है, नवाबगंज 2012 में, ये उन्नाव में है, याद रखना। कुछ मैं पहले लिख लिख चुका हूँ सारी रामसर साइट्स, ठीक है, ये साथ साथ करते जाइएगा आप। एक है पार्वती, पार्वती, पार्वती अरंगा है, अरंगा जो कहाँ पड़ेगी, अरंगा है ना, गोंडा, कहाँ पड़ेगी, गोंडा, गोंडा। और गोंडा में कब घोषित की गई थी, 2019 में, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी समन पक्षी विहार, याद रखना, ऐसे भी आ सकती है डायरेक्ट कि बताइए समन पक्षी विहार, पक्षी विहार तो कहाँ है, मैनपुरी में, मैनपुरी में, ठीक है। समन मन तो मैनपुरी, ट्रिक अपने आप से लगाते रहना। कब शामिल की गई, 2019 में, याद रखना। ये मैं बिल्कुल नोट्स की तरह बना रहा हूँ प्रॉपर तरीके से ताकि आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे और आपको अच्छा लगे पढ़ने में, ठीक है। सांडी पक्षी विहार सांडी पक्षी विहार, विहार माने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो होती है, ये सांडी पक्षी विहार जो पड़ेगा वो हरदोई में पड़ेगा, याद रखना, हरदोई 2019, ठीक है। फटाफट फटाफट revision करना है हमको अच्छी तरह से। समसपुर, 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 समसपुर कहाँ है? रायबरेली पक्षी विहार, ठीक है, राय बरेली, राय बरेली, रायबरेली में वही सेम ईयर है, देख लीजिए आप। अगर पूछा जाए कब शामिल किया गया तो 2019 में शामिल किया गया, तो इसलिए ज़्यादा टफ नहीं है, आराम से कर लोगे तो हो जाएगा काम। हैदरपुर वेटलैंड, हैदरपुर वेटलैंड या आर्द्रभूमि, आर्द्रभूमि याद रखना, आर्द्रभूमि मतलब वेटलैंड, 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 आर्द्रभूमि जहाँ नमी रहती है, ठीक है। 2021 में शामिल किया गया था रामसर साइट में ये, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा 8 number, Bakhira, Bakhira wild life sanctuary, wild life sanctuary Sant Kabir Nagar, Sant Kabir Nagar, याद रखना है 2022, 2022, ठीक है। ये मैंने हाईलाइटेड कर दिए हैं, चीज़ों को सोच समझ के करना है तरीके से, हर क्वेश्चन आपका फंस जाए। देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। समसपुर हो गया हमारा, हैदरपुर हो जाता है, सूर सरोवर रह जाता है 9 में, सूर सरोवर, सूर सरोवर, सूर सरोवर जो है ये 2020 में शामिल किया गया था, ठीक है, सूर सरोवर 2020 में। और एक सरसई नवार रह गया है, सरसई नवार, सरसई नवार, ठीक है। और सरसई नवार 2019 में मर्ज किया गया है, मतलब रामसर साइट में शामिल किया गया है, तो याद रखेंगे आप, ठीक है, सूर सरोवर और सरसई। जो लेटेस्ट किया गया है वो बखीरा है 2022 का, ठीक है। ये रामसर साइट हो जाती हैं। भारत में अगर देखा जाए, नोट करके लिख देते हैं, इंडिया में टोटल कितनी है? 75। पूछा जाए कितनी है भारत में, भारत में, ठीक है, 75 है, क्लियर। और ये कहाँ तक का डेटा है? मार्च 2023 तक का डेटा है, जो कि 75 हैं इस समय। और सबसे पहले किसको किया गया था? चिल्का लेक को। फर्स्ट लिख देते हैं, फर्स्ट, अ, चिल्का लेक, चिल्का झील को किया गया था पहली बार। चिल्का झील को किया गया था पहली बार, और कब किया गया था वेटलैंड में शामिल? 1921 में गाइस, ठीक है। ये वन है, वन नाइन एट नाइन में, याद रखना है, ठीक है। ये भारत के के विशेष में हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करना चाहेंगे कि बताइए जो उत्तर प्रदेश में है वो वेटलैंड क्षेत्र का कितने प्रतिशत है, ठीक है। तो ऐसे आ सकता है प्रदेश के कुल क्षेत्रफल में वेटलैंड का प्रतिशत, तो आप बता सकते हैं 5.5% वेटलैंड में उत्तर प्रदेश में है। और वेटलैंड वाला जिला कौन सा है? वेटलैंड डिस्ट्रिक्ट, आर्द्रभूमि वाला डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? तो आप बता सकते हैं सोनभद्र। सोनभद्र काफ़ी उपजाऊ भूमि है यहाँ पर सोनभद्र में। और सबसे कम पूछा जाए, ठीक है, ये तो क्या है मोस्ट, ठीक है, और सबसे कम पूछा जाए लीस्ट या लोएस्ट, लोएस्ट सबसे कम वेटलैंड वाला जिला कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट, तो वो आप बताएंगे बागपत और हाथरस, ठीक है, बागपत एंड हाथरस। क्लियर, ये मोस्ट वेटलैंड वाला है और ये लोएस्ट वाला है। क्लियर हो जाएगा यहाँ तक। तो ये मैंने यहाँ फटाफट फटाफट कर रहा हूँ, जो कुछ छूटे हुए हैं, ठीक है, जो नहीं हुए हैं और जो हो चुके हैं वो भी आपके थोड़े बहुत रिवाइज हो जाएंगे, इसमें टेंशन नहीं लेने का है। नेक्स्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको पता है कि कुल क्षेत्रफल में कौन सा स्थान है। अगर एरिया में देखा जाए, एरिया में फोर्थ स्थान है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, यूपी का। पहला कौन सा है आप सब जानते हैं, राजस्थान है, देन एमपी है, देन महाराष्ट्र है, सॉरी महाराष्ट्र, फिर आपका यूपी है। तीन पहले हैं लेकिन फोर्थ एरिया में कौन सा है, ठीक है, यूपी है। कुल जनसंख्या में तो जनसंख्या में फर्स्ट है, पॉपुलेशन में क्या है, पहला रैंक है, फर्स्ट रैंक है, मतलब नाइनटीन नाइन एट समथिंग है, ठीक है, याद रखना है, है ना। और दशकीय वृद्धि दर कितनी है, डिकेड पॉपुलेशन मतलब दशकीय है, इसे पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन आपसे, बताइए वृद्धि दर कितनी हुई है, तो आप बता सकते हैं twenty point two percent guys, ठीक है। ये डेटा याद कर रख लेना सारे का सारा, मैं बिल्कुल इनको हाईलाइटेड कर देता हूँ, ट्वेंटी पॉइंट टू परसेंट है, ठीक है। और जो भी है वो चौदहवां स्थान रखता है ये पूरे भारत में चौदहवां स्थान, अगर ये ना आए तो चौदहवां स्थान लिख देना, क्योंकि बहुत भीड़ बैठेगी पुलिस एग्जाम्स में, इसलिए पेपर भी थोड़ा हाई लेवल का बनेगा, ध्यान रखना है, पढ़ते रहना तरीके से, ये नहीं कि बस काम चल जाएगा ऐसे ही दो दिन की पढ़ाई में, कंटिन्यूटी देखते रहना तरीके से, ठीक है। डेंसिटी में, डेंसिटी में मतलब जनघनत्व में, अब जनघनत्व की बात करेंगे तो कितना है, फोर्थ रैंक है, फोर्थ रैंक है, जनघनत्व में फोर्थ रैंक है, ठीक है, चौथा है। मतलब अगर इसका जनघनत्व देखा जाए, यूपी का है ये सब गाइस, ठीक है, यूपी का जनघनत्व कितना है देखा जाए तो एट टू नाइन, क्लियर, आठ सौ उनतीस है, ठीक है। ये मोस्ट मोस्ट मैं बता रहा हूँ, सेंसस पढ़ लेना, अलग से मैंने वीडियो डाल रखा है, जो हमारे थोड़ा थोड़ा एक ही लाइन के क्वेश्चन बन सकते हैं, वो जल्दी जल्दी मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, याद रखना है, ठीक है। लिंगानुपात कितना है, sex ratio, sex ratio of Uttar Pradesh, अब देखिए सेक्स रेशियो उत्तर प्रदेश का आप देखेंगे, मैं थोड़ा यूपी ढंग से लिख दूँ, ठीक है, तो ये कितना है, नौ सौ बारह है, याद रखना है, ठीक है। लिंगानुपात, लिंगानुपात इतना है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, ये भी अंडरलाइन कर देता हूँ मैं नौ सौ बारह को, ये नौ सौ बारह अंडरलाइन कर दिया है, ठीक है। और देखा जाए साक्षरता दर कितनी है, साक्षरता दर कहते हैं लिटरेसी दर, साक्षरता दर कितनी है हमारी, तो साक्षरता दर सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत, अर्थात ट्वेंटी नाइन्थ स्थान है, तो बहुत थोड़ा डाउन है हमारा। देखा जाए उत्तर प्रदेश में साक्षरता जो है, जिसमें आप जानते हैं पुरुष कितने हैं, मैंने बताया थी आपको सेवेंटी सेवन पॉइंट थ्री परसेंट, और जिसमें महिलाएं आप देख लीजिए काउंट कर लीजिए, घटा दीजिए इसमें से, तो लगभग आपके बैठेंगे फिफ्टी सेवन, ठीक है, फिफ्टी सेवन पॉइंट टू परसेंट। तो ये आपका उनतीसवां यहाँ बैठेगा पुरुष में, और महिला में कितना बैठेगा, थर्टी फर्स्ट। तो ये रैंक है गाइज, याद रखना है भारत में। तो इस तरह से रैंक भी थोड़ा डाउन रहा है, कोई ज़्यादा खास रैंक नहीं है एजुकेशन में, रट्टा मार एजुकेशन हो जाती है उत्तर प्रदेश की, ठीक है, समझना अलग बात है, लेकिन रटना शुरुआत कर देते हैं बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा। उत्तर प्रदेश का ये जो एग्ज़ाम है सत्रह अठारह का लास्ट रहेगा ये वीडियो मेरा, बाकी जब नेक्स्ट एग्ज़ाम आएंगे तो हम लोग अपडेट कर देंगे जो भी नया आता है, याद रखना है, इसके बाद कोई वीडियो नहीं आएगा। ओके गाइस, ठीक है, लास्ट रहेगा जो भी होगा, ये शायद हो सकता है एक घंटा से ज़्यादा हो जाए, लेकिन रहेंगे काम की बातें। मैं यहाँ सिर्फ काम काम की बातें ऑब्जर्व की हैं, जितना मैंने एनालिसिस किया है वो मैं यहाँ पर आपको दे रहा हूँ गाइस, ठीक है। मोटे मोटे पॉइंट हैं ये, थोड़ा रिवाइज कर लेना तरीके से, ठीक है। अब है यूपी जनसंख्या नीति, पॉपुलेशन Population policy, population policy कब आई थी ये भी लिख सकते हैं आप, क्योंकि देखो पॉपुलेशन डे मनाते हैं हम लोग ग्यारह जुलाई को, ग्यारह जुलाई को आ गया था, ठीक है, पॉपुलेशन नीति जो है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या था, प्रजनन दर कहाँ तक लेके आनी है, तो वर्ष 2016 तक प्रजनन दर कितनी लेके आनी है, 20.1% पर लेके आनी है, याद रखना, थोड़ा बहुत याद रखना। 21, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ट्वेंटी वो सॉरी टू पॉइंट वन प्रतिशत, twenty percent, two point one प्रतिशत लेके आनी है, ठीक है। प्रजनन दर कितनी घटानी है, इतने पर लेके आनी है। अब देखते हैं क्या हुआ हुआ कि नहीं, वैसे जनसंख्या तो बढ़ी रही लगातार, ठीक है। बालिका का विवाह कितना हो रहा है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर लिख लीजिए जो चाइल्ड मैरिज है, ठीक है, बालिका का मतलब गर्ल्स मैरिज, जो गर्ल्स मैरिज है, बालिका का विवाह की आयु कितनी है उत्तर प्रदेश में, ये दे रखी है। मानते हैं नहीं ये लोग, कानून अलग है, लेकिन इतने पर लोग शादी कर देते हैं। कहाँ पर, आपके उत्तर प्रदेश में। ये जो है शादी की उम्र है, ठीक है, मतलब लड़कियों के लिए। राजकीय सेवाओं में महिला को आरक्षण कितना है, तो वुमेंस को रिजर्वेशन कितना दे रखा है, वुमेंस को थर्टी थ्री परसेंट दे रखा है। उत्तर प्रदेश की बात चल रही है, याद रखना। उत्तर प्रदेश का अगर मैं बात करूँ, भौगोलिक स्थिति क्या है, फटाफट फटाफट मेन मेन पॉइंट क्या कर लें आप, रिवाइज करते चाहिए, आपको क्वेश्चन आराम से बैठ जाएगा पेपर में तरीके से। भौगोलिक स्थिति उत्तर प्रदेश की, जैसे हमने इंडिया की पढ़ते हैं ना, अक्षांश देशांतर लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड, ऐसे ही है। अब हम बात करें लैटिट्यूड पर कितना है उत्तर प्रदेश का, लैटिट्यूड पर देखा जाए अक्षांश में तो twenty three degree five two minute से थर्टी डिग्री ट्वेंटी फोर मिनट, ये उत्तरी है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है ये ये सारा सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है। जैसे हम अक्षांश और देशांतर पढ़ते हैं ना, वही मैं यहाँ बता रहा हूँ अक्षांश देशांतर की स्थिति क्या है उत्तर प्रदेश की, ठीक है। देशांतर की बात करें, ये अक्षांश है। देशांतर में लॉन्गिट्यूड की बात करें तो लॉन्गिट्यूड बात करें तो लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं तो seventy seven degree five minute से लेकर eighty four degree thirty eight minute, याद रख लेना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है हमारे पास, सारी डेटा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, बाकी बहुत सारे वीडियो बन चुके हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ मैं वो ही लिख रहा हूँ जो फटाफट फटाफट हमारे पॉइंट पॉइंट बन जाए। इसको हम क्या बोलते हैं, देशांतर, याद रखना देशांतर। जैसे हम लोग जैसे हम अर्थ का करते हैं ना, अर्थ का जैसे अर्थ है, ये इक्वेटर है, ऊपर एक लाइन जा रही है, कितनी टोटल नाइन्टी, और नीचे जा रही है कितनी टोटल? नाइन्टी, है ना? तो टोटल कितनी हुई? One eighty ton, one eighty, बीच में एक इक्वेटर लाइन है जीरो डिग्री पर कितना हुआ? वन, तो कितनी लाइन हो गई? वन एट्टी वन, इस तरह से। तो इंडिया कहाँ है? तो इंडिया हमारा कहाँ है? ये रहा इंडिया, ये इंडिया है। तो इंडिया से कर्क रेखा जाती है, तो इंडिया के उत्तर प्रदेश से जो लाइन जा रही है अक्षांश वाली, उसकी बात कर रहे हैं हम, जो यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है उत्तर प्रदेश में। और देशांतर में जो लाइन यहाँ जा रही है और उत्तर प्रदेश में, तो देशांतर मतलब खड़ी हुई रेखाएँ, अब यहीं से खड़ी बना देते हैं ऐसे करके यूँ, ये खड़ी हुई रेखाएँ हैं ऐसे। अब जो भी रेखाएँ यहाँ से कट हो रही है यूपी से, और यूपी से यहीं से कट हो रही है, ठीक है। देखा जाए यूपी से कट कहाँ से हो रही है? ये वाली लाइन, ये यूपी से हो रही है कट। तो यूपी से जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का, तो वो इतना है, ये है, समझा रहा हूँ मैं यहाँ पर इस तरह से, ठीक है, याद रखना है। ये साउथ है, ये नॉर्थ पोल है, इस तरह से, ठीक है। ये मैंने भारत को बनाया, भारत के अंदर वो वर्ल्ड का बनाया, वर्ल्ड के अंदर भारत है, भारत के अंदर उत्तर प्रदेश है, तो वही मैंने यहाँ पर ये डिस्कस किए हैं, याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना। अब हम बात कर लेते हैं कि भाई साहब प्रदेश के सीमावर्ती राज्य कौन से हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा फंसने वाले क्वेश्चन है। सीमा प्रदेश के सीमावर्ती राज्य, ठीक है, चलिए लिख लेते हैं। सबसे पूर्वी अगर बात करें, सबसे पूर्वी मतलब बॉर्डर लाइन स्टेट्स कौन से हैं? सबसे पूर्वी बिहार, उत्तर प्रदेश के, ऐसे लिख लो, उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती राज्य सबसे पूर्वी, ठीक है। <clears throat> तो ईस्ट कौन सा है? ईस्टर्न स्टेट बिहार। और आपके पास पूछा जाए कि पश्चिमी कौन सा है? वेस्टर्न, वेस्टर्न स्टेट हरियाणा, ठीक है। ये तो इजी इजी पॉइंट है जो आप आराम से कर सकते हो, ठीक है। Southern state, southern state Chhattisgarh, Chhattisgarh and northern उत्तरी उत्तराखंड, याद हो जाएगा ना। सबसे पूर्वी बिहार, सबसे पश्चिमी हरियाणा, सबसे दक्षिणी छत्तीसगढ़ और सबसे उत्तरी उत्तराखंड, ठीक है। इस तरह से हमको सारी चीज़ों को करते चले जाना है और मुझे लगता है क्वेश्चन फंस जाएगा अगर थोड़ी सी हम लोग हिम्मत रखें तो आराम से काम कर जाएंगे, पेपर में भी आराम से हो जाएगा। सीमावर्ती ज़िले कौन से हैं? बॉर्डर लाइन डिस्ट्रिक्ट कौन से हैं? सीमावर्ती ज़िले, ठीक है, जैसे कि ईस्टर्न जिला कौन सा है? उत्तर प्रदेश का ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट, पूर्वी जिला, हिंदी में पूर्वी जिला, तो पूर्वी जिला बलिया, ठीक है। अब पूछा जाए पश्चिमी जिला, वेस्टर्न पश्चिमी जिला, तो बता सकते हैं शामली, पश्चिमी शामली, पश्चिमी शामली। पूछा जाए उत्तरी, उत्तरी जिला सहारनपुर, सहारनपुर। दक्षिणी पूछा जाए, दक्षिणी जिला सोनभद्र, ठीक है। मलाई मलाई वाले क्वेश्चन है, आराम से बढ़िया तरह से करते चले जाना, ठीक ठाक, ठीक है। पूरी फोकस है, क्वेश्चन आपके यहाँ से आए, सबसे ज़्यादा <clears throat> फंसे, याद रखना। सबसे बड़ा जिला, सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी है, लखीमपुर खीरी है। और सबसे छोटा, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, सबसे छोटा हापुड़ है, ठीक है, याद रखना है। अब बात करते हैं सीमावर्ती प्रदेश कौन से हैं। सीमावर्ती प्रदेश, ठीक है, जो बॉर्डर पर लग रहे हैं, बॉर्डर लाइन स्टेट, तो बॉर्डर लाइन स्टेट्स कौन से हैं वो हम यहाँ मेंशन कर लेंगे। बॉर्डर लाइन स्टेट्स आठ राज्य हैं, याद रखना, एट स्टेट्स होते हैं जो लगे हुए हैं बॉर्डर लाइन पर, आठ राज्य लगे हैं, और प्लस एक जो है केंद्र शासित प्रदेश है, एक यूटी है। आठ स्टेट्स हैं, एक यूटी है, याद रखना आप लोग, ठीक है। अब यहाँ हम बात कर लें आठ स्टेट्स जो हैं वो कौन कौन से लगे हैं। देखिए दिल्ली तो हम लिख लेते हैं पहले, आ, पहले दिल्ली भी लिख लेते हैं, एक यूटी हो जाएगा, बाकी अब आठ लिख लेते हैं, ठीक है। हरियाणा याद रखना है, यूके, एचपी, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और आपका एक बिहार, शायद आठ हो गए, देख लीजिए आप, लीजिए, ठीक है, ये देख लीजिए आप, four five six seven eight, ठीक है, और एक आपका यूटी हो जाएगा, ये आपका एक, एक यूटी है बस, दिल्ली, ठीक है, क्लियर। प्रदेश की सबसे लंबी सीमा किससे लगती है, तो कहाँ गया आपका, ये रहा, लॉन्गेस्ट बॉर्डर शेयर करता है किसके साथ, उत्तर प्रदेश के साथ। पूछा जाए सबसे ज़्यादा सीमा, सबसे लंबी सीमा किसके साथ है, उत्तर प्रदेश के साथ। न्यूनतम सीमा पूछी जाए, अब न्यूनतम में भी ऑप्शन में यही ऊपर दे रखा है, न्यूनतम में कौन सा है इसमें, न्यूनतम में ये आ गया आपका हिमाचल, याद रखना, ये है लोएस्ट न्यूनतम बॉर्डर लाइन। देखो सब इजी है, आराम से आप कर लोगे, ठीक है। सबसे कम सीमा किसकी लगती है, हिमाचल प्रदेश की। सबसे ज़्यादा किसकी लगती है, मध्य प्रदेश की। बताइए, यहीं से आपके मोस्टली क्वेश्चन बनने योग्य हैं, अगर थोड़ा सा वो आपने कर लिया। अब यहाँ प्रॉब्लम ये है कि इनमें से कैसी किसकी दशा हो रही है। अब मैं आपसे यहाँ पे डिस्कस कर लूँ कि दिल्ली से सीमा बनाने वाले ज़िले कौन से हैं, तो दिल्ली से सीमा कौन से बना रहे हैं, तो ये भी देख लेते हैं, यहीं देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दिल्ली से दो हैं, दो सीमा बना रहे हैं, ठीक है। एक तो आपका गाजियाबाद है, गाजियाबाद है और दूसरा आपका है नोएडा, जिला गौतम बुद्ध नगर। तो गौतम बुद्ध नगर, एक गाजियाबाद और एक गौतम बुद्ध नगर है दिल्ली से। अब छत्तीसगढ़ से सीमा बनाने वाला राज्य कौन सा है? छत्तीसगढ़ से, तो छत्तीसगढ़ के साथ सोनभद्र है। याद रखेंगे, याद रख करते रहना तरीके से। सोनभद्र छत्तीसगढ़ के साथ सीमा बना रहा है और झारखंड भी जो है सोनभद्र के साथ सीमा शेयर कर रहा है। आप कहें ना किस किस के साथ कर रहा है, तो वो वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। सबसे कम हिमाचल है, सबसे ज़्यादा एमपी है लंबी। और छत्तीसगढ़ के साथ कौन सा जिला है? सोनभद्र। झारखंड के साथ कौन सा है? सोनभद्र। सोनभद्र तो आराम से कर सकते हो क्योंकि बिहार के साथ भी है सोनभद्र, ठीक है। तो सोनभद्र कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, मध्य प्रदेश के साथ भी। तो सोनभद्र एक ऐसा एक डिस्ट्रिक्ट है जो किस किस के साथ सीमा शेयर कर रहा है? बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और कौन सा हो गया एक, छत्तीसगढ़, ठीक है। ये पूछे जाते हैं, चार ऐसे स्टेट हैं जिसकी सीमा जो है सोनभद्र से लग रही है। सोनभद्र इन चार स्टेटों के साथ बाउंड्री शेयर कर रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, प्लीज़ ध्यान से कर लेना है, ज़रूरी है, ठीक है। अब मैं थोड़ा अलग से लिख देता हूँ ना, फिर आप कहेंगे सर इसी में कर दिया है। उत्तराखंड के साथ यूपी के कितने ज़िले लगते हैं तो वो यहाँ लिख देते हैं। ये भी आ सकती संख्या सात। अब पूछा जाए सात कौन से हैं तो सात लिख लेते हैं। चलो, एक तो हो गया सहारनपुर, दूसरा हो गया मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर, ठीक है। फिर बिजनौर भी शेयर करता है, Bijnor, Moradabad, M B D shortcut में लिख दिया है, मुरादाबाद, रामपुर, रामपुर, बरेली भी करता है गाइस, ठीक है, बरेली एंड पीलीभीत। काउंट कर लो, सात हुए कि नहीं हुए, देख लो, one two three four five six seven. याद रखेंगे आप किसके साथ हो रहा है सीमा से शेयर, उत्तर कितने हैं, सेवन। क्लियर। चलिए अब आपसे पूछा जाए कि बताइए सोनभद्र तो मैंने बता दिया है ना, सहारनपुर वाला देख लेते हैं, सहारनपुर के साथ कौन कौन से शेयर कर लेते हैं। सहारनपुर में, सहारनपुर कितने हैं, जीरो थ्री, तीन है। हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। डन। सहारनपुर तीन, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। क्लियर? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। मुझे मालूम है मैक्सिमम लोगों ने कर लिए होंगे, लेकिन थोड़ा सा और ध्यान दोगे तो मुझे लगता है हम लोग और अच्छे से revision कर सकते हैं। बिहार से कौन कौन से लग रहे हैं? बिहार से सीमा बनाने वाले, सीमा बनाने वाले जिले, ठीक है, बिहार से भी सेवन, सात नंबर तो यूँ समझो यूनिक है। उत्तराखंड सेवन, बिहार सेवन, ठीक है, बुंदेलखंड सेवन, और आपका इधर नेपाल भी सेवन, तो काफ़ी सेवन आपका लकी बनना है आपका नंबर, ठीक है। इसके स्टेट लिख लो, स्टेट्स बिहार से कौन कौन से बना रहे हैं, जैसे कि कौन सा है एक आपका सोनभद्र, सोनभद्र, चंदौली भी है, ठीक है, चंदौली वही बलिया, बलिया के पास पड़ता है, बलिया, ये भी लिख सकते हैं साथ में, गाजीपुर भी लिख सकते हैं हम लोग, बिहार की बाउंड्री शेयर कर रहा है गाजीपुर, ठीक है। यहाँ के लोग हैं जो कि बिहार में नौकरी ले सकते हैं, लेकिन यूपी वेस्ट वाले नहीं ले पाएंगे, ठीक है। देवरिया भी है, कुशीनगर भी है, महाराजगंज भी है। याद कर लेना बस कौन से शेयर कर रहे हैं, कौन से नहीं कर रहे हैं, इम्पोर्टेंट बनते हैं आपके, ठीक है। One two three four five six seven, ये बिहार के साथ बन रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। तो मतलब सीमा मैंने देख बता दिए हैं, जहाँ जहाँ से सीमा बन रही है देख लीजिए, सारी चीज़ें यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी संभावना रहेगी तरीके से। और एक तो मैंने बताया नहीं मध्य प्रदेश के साथ लंबी सीमा बना रहा है, तो मध्य प्रदेश के साथ भी लंबी सीमा बनती है और लगभग कितने ग्यारह ग्यारह जिले सीमा बनाते हैं मध्य प्रदेश के साथ। इलेवन डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री शेयर करते हैं विद किसके साथ, एमपी। अब इलेवन कौन से हैं, देखिए आगरा है, ये तो इजी है, जिसको मैप याद होगा तो आराम तुरंत कर देंगे आप लोग। जालौन है, है ना, झांसी है, ललितपुर है, ललितपुर है, महोबा है, महोबा है, बांदा है, चित्रकूट है, चित्रकूट है, प्रयागराज है, प्रयागराज है, मिर्जापुर है, एक रह गया वो कौन सा जो यूनिक है, सोनभद्र, सोनभद्र।
ठीक है, तो ये लगभग कितने हो गए हमारे? ग्यारह। अब ग्यारह जो हैं सबसे ज़्यादा लंबी सीमा शेयर करते हैं एमपी के साथ। कौन? हमारा उत्तर प्रदेश के ज़िले। याद रख लेना, ज़िले बहुत इजी हैं, टफ नहीं है। आसपास के देख लेंगे एक बार ढंग से तरीके से तो हमको याद भी हो जाएगा। डन, ठीक है। प्रदेश का विभाजन तो आपको पता ही है, नौ नवंबर 2000 को हो गया था। तो ये हमारे सीमावर्ती ज़िले हो जाते हैं इम्पोर्टेंट, ठीक है। अब नेक्स्ट जो डिस्कस होगा, जो हम लोग लेके आए हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट फैक्ट, ठीक है, वो यहाँ लिख लेते हैं। तो पहला रहेगा हमारा विभाजन। अब विभाजन तो हम सब जानते हैं कब हो गया था विभाजन, फटाफट फटाफट नाइन नवंबर 2000 को हो गया था, ठीक है। मतलब तेरह जिलों के साथ, तेरह जिलों के साथ क्या बन गया? उत्तराखंड बना दिया गया था, ठीक है। इस तरह से ये बट जाता है। और एनसीआर में भी कई सारे पॉइंट्स आते हैं। एनसीआर में हमने वो देख ली दिल्ली के साथ, एनसीआर के साथ कितने प्रदेश आते हैं? एट आते हैं। ये तो हमारा रह गया था पॉइंट, है ना। तो मेरठ है, मेरठ है, बुलंदशहर है, बुलंदशहर है, याद रखना है। गौतम बुद्ध नगर है, हापुड़ है, हापुड़ रहेगा, बागपत रहेगा, बागपत रहेगा, ठीक है। और कौन कौन से हैं? गाजियाबाद रहेगा, गाजियाबाद रहेगा, शामली रहेगा, शामली रहेगा, मुजफ्फरनगर रहेगा। तो कितने हो गए हमारे? यही हो गए पूरे पूरे आठ। तो मुजफ्फरनगर भी यहाँ पर है, ठीक है, याद रखना है। मतलब मेरठ, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बागपत, गाजियाबाद, शामली, मुजफ्फरनगर, ठीक है। ये आठ है हमारे पास, याद रखना है। एनसीआर में पढ़ते हैं आठ, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो हमारे सारे पॉइंट्स हो गए एक साथ मैंने यहाँ कवर कर दिए हैं, याद रखना है। विविध के करा रहा हूँ, विविध मतलब सब कुछ मिल मिला जुला यहाँ पर। अब बात करें जेल्स कितनी हैं, मतलब कारागार, और इस समय कारागार के मंत्री कौन है? धर्मवीर प्रजापति मंत्री हैं इस समय। थोड़ा मंत्री पढ़ के जाना करंट में कौन क्या है। धर्मवीर प्रजापति जी, प्रजापति जी ये मंत्री जी हैं, कारागार मंत्री। पूछा जाए कारागार कितने हैं उत्तर प्रदेश में, तो बहत्तर कारागार हैं। कितने हैं प्रदेश में जिला कारागार संख्या? बहत्तर है, ठीक है। केंद्रीय कारागार कितने हैं? ये टोटल तो बहत्तर हैं। केंद्रीय कारागार, केंद्रीय माने सेंट्रल जेल कितनी है? सेंट्रल जेल, केंद्रीय कारागार पाँच हैं क्योंकि सेंट्रल हैं। अब वो भी कहाँ कहाँ पर हैं? फतेहगढ़ है, अरे लिख ही देते हैं फतेहगढ़, ठीक है। नैनी है, बरेली है, बरेली सेंट्रल है, याद रखना, बरेली है, आगरा भी है, वाराणसी भी है, वाराणसी भी है गाइस, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग, ये वाराणसी भी है। पूछा जाए प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे? पहला केंद्रीय, तो आप किसको लिखेंगे आप पहला केंद्रीय? आगरा को। तो याद रखना है प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार, तो लिख लेते हैं फर्स्ट, फर्स्ट सेंट्रल जेल, ठीक है, इन उत्तर प्रदेश। तो कब इस्टेब्लिश हुआ था? 1844 में स्थापित किया गया था, ठीक है। अब किशोर सदन कितने? एक ही है, मतलब जो बाल सुधागार है, सुधार गृह है, तो किशोर सदन भी कह सकते हैं। किशोर सदन की संख्या कितनी है उत्तर प्रदेश में? तो जीरो वन लिख सकते हैं। और वो भी जीरो वन कहाँ पर है? बरेली में खोला है, बरेली में खोला गया है किशोर सदन, ठीक है, जिसे हम अल्पवयस्क कारागार भी कह सकते हैं। नारी बंदी निकेतन भी एक है, ये पूछा जा सकता है कि कहाँ पर है, किस जगह है, किशोर सदन बरेली में है, ऐसे भी आ सकता है, है ना। नारी, बंदी, नारी बंदी सदन कहाँ पर है, तो ये भी या सदन या निकेतन, निकेतन के नाम से आ सकता है। पूछे जाते क्वेश्चन सारे के सारे, तो आप बता सकते हैं लखनऊ में है, लखनऊ में है, मतलब एक ही है, वो भी कहाँ पर है? लखनऊ में है, याद रखना है, ठीक है। ये बरेली में है किशोर, और ये कहाँ पर है? लखनऊ में है, याद रखना है। संपूर्णानंद कारागार कहाँ पर है? संपूर्णानंद, संपूर्णानंद कारागार, कारागार संपूर्णानंद जेल मतलब ट्रेनिंग सेंटर है ये एक तरह से, क्या है? ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, और ये पड़ता है आपका लखनऊ में, L K N W shortcut में लिख लो। और कब स्थापित हुआ था? 1940 में स्थापित किया गया था, याद रखना है, 40 में स्थापित किया गया था। छोटे छोटे ये भी लिख सकते हैं आप कि बताइए इकोसिस्टम कितने हैं यूपी में, हिंदी में कहते हैं पारिस्थितिक क्वेश्चन आते हैं इस तरह के, फंसते हैं हमारे। पारिस्थितिक क्षेत्र कितने हैं तो आप लिख सकते हैं, सॉरी सॉरी नाइन नहीं है, ये ट्वेंटी हैं, याद रखना। पारिस्थितिक क्षेत्र कितने हैं, इकोसिस्टम एरिया कितने हैं, ट्वेंटी हैं, है ना। एग्रीकल्चर जलवायु, है ना, या कृषि जलवायु, आर ओ आर ओ में सारे क्वेश्चन फंसे हुए हैं जो मैंने बताए थे। कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं तो बताएंगे जीरो नाइन है, है ना। मृदा समूह सम, मृदा समूह क्षेत्र कितने हैं, कोई भी टकरा जाए यहाँ से, मृदा समूह क्षेत्र कितने हैं तो बताएंगे एट है, ठीक है। औसत जोत आकार कितना है, औसत जोत आकार आ सकता है तो डायरेक्ट आप एक डिजिट याद करें ना, zero point seven six hectare इतना है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, क्लियर है। इंपॉर्टेंट सारी चीज़ें बता रहा हूँ मैं, फटाफट फटाफट परोस रहा हूँ और चुपचाप खा जाओ जल्दी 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 जल्दी, ताकि आपका क्वेश्चंस क्या हो जाए, राइट हो जाए, ठीक है। बिल्कुल मैं वही लैंग्वेज में बोल रहा हूँ जो आप समझना चाहते हो तरीके से, आराम से आपका हो जाएगा, क्योंकि यूपी में आपकी हिंदी पर ज़्यादा से ज़्यादा जोर दिया जाता है। अच्छा, आपसे पूछ लिया जाए मिसलेनियस में कि बताओ ताज ब्रांड के नाम से बेचा जाता है अन्य प्रदेशों में, वो क्या बेचा जाता है, यहीं लिख देते हैं। अन्य प्रदेशों में, अन्य प्रदेशों में मतलब अन्य राज्यों में ताज ब्रांड के नाम से, ताज ब्रांड के नाम से किसे बेचा जाता है, किसे बेचा जाता है? आप बताइए कितना अच्छा क्वेश्चन है। तो ये है आपका आलू, याद रखना, आलू पोटैटो जो है बेचा जाता है, पोटैटो जो है बेचा जाता है, याद रखना है, आलू जो है बेचा जाता है, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। अब देखिए प्रदेशों को, जैसे कि उत्तर प्रदेश को हम शक्कर का प्याला भी कह सकते हैं, शक्कर का प्याला भी कह सकते हैं, चीनी का, चीनी का कटोरा भी कह सकते हैं। किसे कह सकते हैं? उत्तर प्रदेश को। क्लियर, क्लियर है ना? यस। तो उत्तर प्रदेश में क्या क्या रहती हैं, देखो सेकंड पोजीशन पे क्या है, ये सेकंड है, मतलब सेकंड, सेकंड पर यहाँ पर शुगर मिल है, शुगर मिल सेकंड पर है, चीनी मिल मतलब चीनी मिल दूसरे नंबर पर है। पहले पे कौन है? फर्स्ट पे महाराष्ट्र में है चीनी मिल, याद रखना फर्स्ट पे महाराष्ट्र है, और सेकंड पे चीनी मिल में कौन है? आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में और भी होते हैं, मैंगो होता है, पहले में बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। ग्रीन वेजिटेबल्स होती हैं, हरी सब्जियाँ भी होती हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश में, ठीक है। मिल्क होता है, वीट होता है। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके फंसते हैं, इंपॉर्टेंट। पोटैटो होता है, T A T O potato होता है, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट है सारे के सारे। यहाँ सबसे ज़्यादा चीज़ें होती हैं खाने पीने की, ठीक है। उत्तर प्रदेश के अंदर दूध है, वीट है, पोटैटो है, मैंगो है, ग्रीन वेजिटेबल्स है। और सेकंड शुगर मिल में फर्स्ट आपका कौन है? महाराष्ट्र में है, ठीक है, याद रख लेना है। क्लियर। चीनी का क्या बोलते हैं इसको? कटोरा कहते हैं। किसे? शक्कर का प्याला कहते हैं। किसे कहते हैं? उत्तर प्रदेश को, याद रखना है, ठीक है। ये पॉइंट्स हैं हमारे जो पूछे जाते हैं, इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट, फटाफट फटाफट, ठीक है। किसानों की मौत कहा जाता है किसे? अब पूछा जाए किसानों की मौत किसे कहते हैं?
किसानों की मौत किसे कहते हैं? तो किसानों की मौत कहते हैं हम लोग परत अपरदन को, परत अपरदन को कहते हैं। ठीक है, परत का मतलब जो फर्टाइल लैंड है वो इरोजन हो रही है। इरोजन माने कटना, अपरदन माने कटना, और परत माने जो मिट्टी उपजाऊ है वो ख़त्म होती जा रही है, उसकी परत ख़त्म होती जा रही है। इस चक्कर से किसान जो है उत्तर प्रदेश का आत्महत्या कर लेता है। और वायु अपरदन से कौन-कौन से देश प्रभावित हैं? वायु से भी मिट्टी ख़त्म हो जाती है, तो वायु अपरदन सबसे ज़्यादा कहाँ आता है? तो आप बता सकते हैं मथुरा, आगरा। मथुरा में कम बरसात होती है, याद रखना है। और वायु अपरदन की क्षमता यहाँ पर ज़्यादा है। वायु अपरदन की जो अफेक्टेड है कौन सा? मथुरा और आगरा जो है ज़्यादा से ज़्यादा अफेक्टेड रहते हैं, याद रखना। अगर जा पूछा जाए सर्वाधिक अफेक्टेड कौन सा है, ठीक है, तो सर्वाधिक अफेक्टेड जिला है इटावा। इटावा, इटावा सर्वाधिक अफेक्टेड है, मोस्ट अफेक्टिव, याद रखना। सर्वाधिक प्रभावित जिला होता है जहाँ मृदा अपरदन ज़्यादा होता है। कहाँ पे होता है मृदा अपरदन ज़्यादा? इटावा में। ठीक है, कर लेंगे आप लोग, पॉइंट्स हैं। ठीक है, पूछा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन में कि बताइए उत्तर प्रदेश में न्यू एग्रीकल्चर पॉलिसी कब आई? न्यू एग्रीकल्चर पॉलिसी कब आती है? तो न्यू एग्रीकल्चर पॉलिसी आप थोड़ा याद रखना है, 2013 को आती है, 2013 को आती है। कृषि की विकास दर कितनी है उत्तर प्रदेश में? तो बताएंगे 5.1 प्रतिशत। 5.1 प्रतिशत क्या है? आ, ग्रोथ रेट है, ग्रोथ रेट है। ठीक है, ज़्यादा अच्छी खास नहीं है लेकिन फिर भी ठीक है। विकास जो नीति आई थी एग्रीकल्चर नीति, वो 2013 में आती है। ग्रोथ रेट जो है 5.1 है, तो ज़्यादा कोई ख़ास नहीं है ग्रोथ रेट देखने को मिल, मिलती है तो ठीक है। वहीं किसान बही खाता, किसान बही खाता आई थी एक किसान बही योजना या बही खाता, मतलब उनके हिसाब किताब के लिए एक योजना आई थी, सरकार ने चालू की थी उन्नीस सौ बानवे में। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि बताइए कब आई थी, कैसे आई थी, है ना। किसान क्रेडिट योजना भी आती है। तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं, टकराते हैं बार बार। तो किसान क्रेडिट प्लान भी आया था, स्कीम आई थी, है ना। तो वो कब आई थी? 1998 में और 1999। ठीक है, याद रखना। चकबंदी कब शुरू हुआ उत्तर प्रदेश में? तो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में चकबंदी आई थी, चकबंदी एक्ट आया था। चकबंदी एक्ट ये ऐसा एक्ट होता है चकबंदी को जो ज़मीन टुकड़ों में होती है उसको क्या करती है, रिकॉर्ड रखती है। चकबंदी जो रिकॉर्ड में लेती है कि ज़मीन कहाँ पर किसकी कहाँ कहाँ किधर किधर पड़ी है। बाकी चकबंदी में मैक्सिमम ज़मीन छिक जाती है, याद रखना। तो उन्नीस सौ चौवन में ये एक्ट आया था, नाइनटीन फिफ्टी फोर में कहाँ लागू हुआ था, उत्तर प्रदेश में। ये सारे पॉइंट्स हमारे इंपॉर्टेंट्स हैं, याद कर लेना बस तरीके से, ठीक है। लिख मैं रहा हूँ, हमेशा के लिए काम आएंगे, सारे पॉइंट काम आते हैं, कोई पॉइंट यहाँ पर गलत नहीं है, सारे पॉइंट्स अच्छे हैं और क्वेश्चन आए हुए हैं, हमेशा क्वेश्चन आपके फंसेंगे। राज्य दुग्ध परिषद की स्थापना, परिषद की स्थापना, नेशनल वो स्टेट डेयरी काउंसिल की स्थापना 1976 को हो गई थी, ठीक है। और राज्य में ऑपरेशन फ्लड कब आया था? ऑपरेशन फ्लड उससे पहले आ गया था 73 में, याद रखना, ठीक है, उससे पहले आया था। पशु चिकित्सा पॉलीक्लिनिक कहाँ पर है? पशु चिकित्सा पॉलीक्लिनिक, पॉलीक्लिनिक आ सकते हैं, कहाँ पर है तो आप बता सकते हैं। एक तो मुजफ्फरपुर नगर है, सॉरी मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर है, एम से मुजफ्फरनगर, फिर गोरखपुर में है, गोरखपुर में है और लखनऊ में है। तो याद रखना पशु चारा बैंक बरारी झांसी में है। चारागाह कई बार क्वेश्चन डिस्कस भी हुए हैं, चारागाह या चारा बैंक झांसी ना आए तो भरारी आ सकता है। भरारी कहाँ पर पड़ता है? झांसी में आ सकता है। तो ऐसे भी आ सकते हैं क्वेश्चन, ऐसे भी आ सकते हैं, करना आपको है, याद रखना है कहाँ पर है भरारी। भरारी कहाँ पर है? झांसी में है, ठीक है गाइस, याद रखना है। ये चारागाह, चारागाह भी कह सकते हैं हम लोग, है ना, ग्रासलैंड या चारा बैंक झांसी में है। क्लियर है यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। एग्रो पार्क कहाँ कहाँ बनाए गए हैं सरकार ने? एग्रो पार्क भी बनाए हैं, तो एग्रो पार्क हापुड़, सहारनपुर, सहारनपुर, लखनऊ, लखनऊ, वाराणसी, बनारसी, वो सॉरी वाराणसी, याद रखना। तो ये सारे के सारे मैंने एग्रो पार्क बता दिए हैं। कहाँ पर एग्रो पार्क? चार जगह हैं, ठीक है, चार जगह हैं एग्रो पार्क, क्लियर।
और बाकी मैं सारी चीज़ें बता चुका हूँ, परियोजना वगैरह, डैम्स वगैरह वो हमने यहाँ पर किए भी हैं, ठीक है। बाकी आपको पता है सबसे ज़्यादा नलकूप से सिंचाई होती है, ठीक है। जो ट्यूबवेल्स हैं लगभग seventy two point one seven percent सिंचाई होती है ट्यूबवेल से, है ना। सेकंड पे नहर से होती है, और नहर से कितनी होती है, nineteen point four four percent होती है। सेकंड में तालाब से, तालाब से भी सिंचाई होती है उत्तर प्रदेश में zero point seven five percent, क्योंकि तालाब आजकल ख़त्म होते हैं कि जा रहे हैं, गांव तक सीमित रह गए हैं, इतना नहीं है। अच्छा हाँ, ये बात करो नलकूपों में कहाँ होती है, तो आप बता सकते हैं नलकूपों में उत्तर प्रदेश वेस्ट में होती है, ये भी आ सकते हैं पश्चिम में होती है। नहरों से भी उत्तर प्रदेश पश्चिम में होती है, वेस्ट में होती है, नहरों से भी वेस्ट में होती है गाइस, ठीक है। और सर्वाधिक भूमिगत जल का उपयोग करने वाला जिला कौन सा है? आगरा। सर्वाधिक भूमिगत है ना, underground water, underground water use करने वाला कौन बना है? आगरा। तो आगरा कर सकते हो यहाँ पर, पॉइंट इंपॉर्टेंट बनेगा। ये कौन सा बना है? आगरा बना है, है ना। ऐसे क्वेश्चंस हैं ये पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमारे, जहाँ तक हो सकता है मैं वहाँ तक कवर कर रहा हूँ, आपको भी साथ देना है, आगे करना है, ठीक है। नदियाँ मैं ऑलरेडी एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है। खनिज हैं, मिनरल्स हैं, कहाँ कहाँ से मिलता है, जैसे मैं यहाँ पर थोड़ा एक साथ लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहेगा, ठीक है। ये हटा देता हूँ आपको, ये थोड़ा जैसे चूना पत्थर है, एक साथ याद हो जाएगा आपको। चूना पत्थर, संगमरमर, संगमरमर, बेराइट्स, बेराइट्स, ये मिनरल्स की बात कर रहा हूँ, खनिज मिनरल्स, ठीक है। बेराइट्स, एंडालुसाइट, अंग्रेजी में यही नाम है, याद रखना है, एंडालुसाइट, समझ जाया करो अंग्रेजी वालों, उतना कोई टफ हिंदी नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पर, clear. Asbestos, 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 sandstone, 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 ये सब का सब आपका मिर्जापुर में है। डोलोमाइट भी लिख लेते हैं, डोलोमाइट। तो ऐसे कर लेंगे आप, तो ऐसे याद कर लेना, ठीक है। तो कहाँ है ये सब? मिर्जापुर में।
मिर्जापुर याद रखना है, ठीक है। मिर्जापुर में एक साथ याद कर लेना, चूना पत्थर, संगमरमर, बैराइट्स, एंडालुसाइट, एस्बेस्टस, सैंडस्टोन, डोलोमाइट, ठीक है। और साइट, माइट, बेराइट्स, चूना पत्थर, संगमरमर, पत्थर सबसे ज़्यादा कहाँ है आपका? मिर्जापुर। इस तरह से अपने आप को कोडिंग डिकोडिंग करके तोड़ लेना, आंसर आराम से आ जाएगा और फंस जाएगा। पायराइट्स, अब देखिए ये तो पहला हो गया, सेकंड में कौन से आ सकते हैं जो आने की संभावना ज़्यादा है यहाँ से? पायराइट्स, पायराइट्स कर लेना तरीके से, फायर क्ले, फायर क्ले, ठीक है, पायराइट्स हो गया, फायर क्ले हो गया, डोलोमाइट भी हो गया। डोलोमाइट देखो, डोलोमाइट मिर्जापुर में भी है और सोनभद्र में भी है, तो याद रखना ये मैं सोनभद्र लिखने वाला हूँ, डोलोमाइट, ठीक है। तो ये आपके कहाँ हो जाएंगे, एक और आपका कोयला, ये हो जाएंगे सोनभद्र, सोनभद्र, ठीक है। तो ये कुछ हैं जो आपको याद करना है, ठीक है, तरीके से, ज़्यादा टफ नहीं है। एक अगर करना चाहो तो दूसरा कर लो, कौन सा है ये याद कर लेना आप लोग, ठीक है। सोनभद्र में है ये, ये सारे पॉइंट पॉइंट इम्पोर्टेंट। नंबर तीन कर लेंगे आप लोग, इनमें से आ जाएगा, देख लेना। यूरेनियम कर लेना आप, तांबा कर लेना आप, कॉपर कर लेना, फास्फेट, फास्फेट रॉक कर लेना, फास्फेट रॉक कर लेना, है ना, पैलोडियम, तो पे लो डीएम कर लेना, और प्लेटिनम कर लेना, प्लेटिनम कर लेना। और ये सब के सब पाया रहा आपका ललितपुर में, याद रखना, ये सारा का सारा आपका है ललितपुर, ललितपुर। तीन डिस्ट्रिक्ट याद नहीं हो सकते, बताइए आप, आराम से कर सकते हो, करने को हो जाएगा, लेकिन कितना करें ये भी सबसे बड़ी पॉइंट है, है ना। तो विविध हैं सारे के सारे, सुपरफास्ट revision चल रहा है, फटाफट फटाफट हम लोग यहाँ कर रहे हैं। एक आया था उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन ग्रीन स्कीम, और ग्रीन है तो समझ में आ गया होगा, पेड़ पौधों से रिलेटेड थी। एक जुलाई 2001 में आई थी, याद रखना, क्योंकि आजकल सरकार बहुत ध्यान दे रही है, हो सकता है अभी जाए कब शुरू हुई थी, है ना। जैसे वन महोत्सव शुरू हुआ था, पता है आपको वन महोत्सव कब हुआ था? आ, वन महोत्सव उत्तर प्रदेश में कब शुरू हुआ?
वन महोत्सव उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ बावन में हुआ। वन बावन, ऐसे याद कर लेना, वन बामन, ठीक है। और वन्य जीव अभ्यारण्य कब शुरू हुआ? वन्य जीव अभ्यारण्य, वन्य जीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उन्नीस सौ छप्पन, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में हो जाती है, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो यहाँ पर हैं। पूछा जाए यूपी में कितने हैं वन्य जीव, तो ग्यारह बता देना। टोटल कितने हैं? Eleven wild life sanctuary UP में, इलेवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, ठीक है, याद रखेंगे। और तेरह क्या हैं? बर्ड सेंचुरी हैं, ठीक है। टोटल कितने हो गए? चौबीस। इसे कहते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य। टोटल चौबीस हो गई बर्ड सेंचुरी हैं, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मतलब जी वन्य जीव विहार हैं ये विहार। तो टोटल कितने हो गए आपके? ट्वेंटी फोर। इस तरह से याद कर सकते हैं आप लोग। तो इम्पोर्टेंट सारी चीज़ें हैं, हमें करना है, तरीके से पढ़ना है, आगे निकलना है, ठीक है, करते रहिएगा। पूछे जाएँ उत्तर प्रदेश में जानवर कहाँ कहाँ मिलते हैं, जैसे कि एलिफेंट कहाँ मिलता है, तो elephant E L E P H A N T, elephant मिलता है तराई क्षेत्र में, तराई क्षेत्र में सबसे ज़्यादा, ठीक है। गैंडा कहाँ मिलता है? गैंडा ये भी क्या है? तराई क्षेत्र में। भूरा रीछ कहाँ मिलता है? भूरा रीछ मतलब वाइट बियर, हिमालयी क्षेत्र के निकट, मतलब हिमालयी क्षेत्र के निकट, मतलब वही जो नेपाल से सटे राज्य स्टेट डिस्ट्रिक्ट हैं उन्हीं में ही है। चिंकारा विंध्या क्षेत्र और जो एमपी से रिलेटेड हैं डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, विंध्याचल क्षेत्र उन्हें कहते हैं हम लोग, विंध्याचल क्षेत्र। तो ये थोड़ा आप थोड़ा देख लेना भाई साहब, ठीक है, ज़्यादा हार्ड मैंने कराया नहीं है, वही मैं करा रहा हूँ जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। ज़्यादा मैंने डिस्कस यहाँ पर नहीं किया है, वही किए हैं जो हमें लगते हैं कि पॉइंट बनने वाले हैं। एक्स्ट्रा मैं नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल हम लोग इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कर रहे हैं, याद रखना है, ठीक है। काला हिरन, काला हिरन संरक्षण केंद्र, कितना अच्छा क्वेश्चन है। काला हिरन संरक्षण केंद्र कहाँ खोला गया है? गभाना में, गबाना कहाँ है? अलीगढ़ में। गबाना अलीगढ़ में है, याद रखना है, है ना। दूसरा है कोराव, कोराव, और कोराव कहाँ है? इलाहाबाद में। एक गबाना है, एक कोराव है, ये अलग-अलग हैं, अलीगढ़ और इलाहाबाद में खोले गए हैं। एक पूछा जाएगा आपसे कुकरैल वन, कुकरैल वन, और कुकरैल वन आपका है लखनऊ, सॉरी लखनऊ, लखनऊ, कुकरैल वन लखनऊ में लुप्त प्रजातियों का प्रजनन केंद्र है। ये पूछा लुप्त मतलब जो डिसअपियर्ड हो गई हैं, गायब हो गई हैं, लुप्त प्रजातियों का प्रजनन केंद्र, थोड़ा याद रखना है। ये भी आ सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन, कहाँ है तो लखनऊ बता सकते हैं, ऐसा भी आ सकता है कहाँ है, लखनऊ में है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हो। Night safari park, night safari park greater Noida में, याद रखना, ग्रेटर नोएडा में पड़ेगा, ठीक है। बायो टेक पार्क लखनऊ में है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको कर लेने हैं, ठीक है। बाकी तो सारे पार्क लिख, लिख चुके हैं आप लोग। घड़ियाल प्रजनन केंद्र, घड़ियाल प्रजनन केंद्र, तो घड़ियाल प्रजनन केंद्र कुकरैल वन लखनऊ में ही है, यहीं पाया जाता है, ठीक है। यहीं लिखना चाहिए था मुझे, चलो कोई बात नहीं। ये कुकरैल जो मैंने बताया कुकरैल वन है, कुकरैल वन, और कहाँ है? लखनऊ में है कुकरैल वन, ठीक है। तो वहीं पर ये पाया जाता है। क्लियर है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है हमारे सारे के सारे, तो ये आपके मैंने यहाँ बता दिए हैं, बाकी देख लीजिएगा फटाफट फटाफट revision मैंने ज़्यादा नहीं कराया है, वही कराया है जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। हमारे बच्चों के लिए, हमारे जो काम करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट ये मैं सीरीज़ मैंने बना दी है, प्लीज़ थोड़ा आप देखिएगा इसमें, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एक लॉयन सफारी पार्क का निर्माण किया जा रहा है, तो कौन बताएगा कहाँ पर है? तो लॉयन सफारी पार्क का निर्माण किया जा रहा है जब बब्बर शेर पाए जाएंगे, ठीक है। बब्बर शेर प्रजनन केंद्र है ये एक तरह से, और ये इटावा में है, इटावा में, याद रखना। जो भी क्वेश्चन छूटे हुए हैं वो मैंने हम लिख दिए हैं, इटावा में है ये, ठीक है। लायन सफारी पार्क, जैसे हम बब्बर शेर प्रजनन केंद्र के लिए भी फेमस कर सकते हैं। बब्बर, बब्बर शेर, बब्बर शेर प्रजनन, प्रजनन केंद्र, याद रखना सभी पेपर के लिए है वीडियो, ऐसा नहीं कि यूपी कांस्टेबल है, यूपी एसआई है, जितने भी यूपी के एग्ज़ाम्स हैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ, जितने भी यूपी के एग्ज़ाम हैं, ठीक है, यूपी के सभी परीक्षाओं के लिए है, परीक्षाओं के लिए है, जितने भी बन रहे हैं सारे के सारे वीडियो, याद रखना। चाहे जिसमें आपका कौन कौन से हैं, कोई बच्चों जानता नहीं कौन कौन से पेपर होते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी होता है, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी सब कुछ लेती है अब तो, पहले पैट होता है, पैट में भी आता है, यूपी ट्रिपल एस सी के अंतर्गत होते हैं सारे के सारे, याद रखना है, ठीक है। UP POLICE का है, आर ओ ए आर ओ का है, यूपी पीसीएस का है, याद रखना है। तो ये सारे पेपर्स हैं आपके जो पूछे जाते हैं। वीडियो का है, ग्राम सचिव के लिए है, ठीक है। तो ये सारे के सारे हो जाएंगे पेपर में पूछने वाले वीडियो, सारे के सारे जो मैंने बनाए हैं, ये स्पेशली इन सारे जो पेपर कंडक्ट कराता है उत्तर प्रदेश, उन सब के लिए यहाँ पर रहेगा, ठीक है। चलिए फिर कोई दिक्कत आती है तो प्लीज़ इस नंबर पर संपर्क कीजिएगा। कोई भी एडवाइस लेनी हो किसी प्रकार की, छोटे एग्ज़ाम से बड़े एग्ज़ाम्स के लिए, वो मैं यहाँ पर अवेलेबल रहूँगा। फ़ोन ना उठे तो आप बिल्कुल मैसेज लीव कर सकते हैं जब आप आपको आएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दिया करें स्टूडेंट। मैं बोलता नहीं हूँ क्योंकि आप सब समझदार हैं, क्या बोलना हुआ इसमें कि आप मेरा वीडियो शेयर करें, है ना, ठीक नहीं है, आप अपने हिसाब से कर दिया करें, लाइक कर दिया करें, सब्सक्राइब करवा दिया करें दोस्तों से भी, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच जाए वीडियो आपके पास। चलिए अपना ख्याल रखिएगा। लास्ट था ये, और सभी कैंडिडेट्स को मेरी तरफ से शुभकामनाएं, बधाई। आप जल्द ही आएँ यूनिफॉर्म पहनकर, बस मिठाई खाएं और खिलाएं, बस इंतज़ार रहेगा। नमस्कार।